hello doston, आप लोग कैसे हो? मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ। ये जो Submersible है, इसके अंदर तीन प्रॉब्लम मैं ऐसे बताऊंगा जहाँ से इसके अंदर ये दिक्कत आता है कि आपका समर चलता नहीं है। सो गाइस, आप हमारे channel पे नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे channel को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट करें और बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी है।
आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे channel पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करके घंटा हिलाना मत भूलना। ऐसा करने से आप पर कृपा आनी शुरू हो जाएगी। ट्राई करो, it's work.
तो ये आप देख रहे हैं कि ये जो तार हम पकड़े हैं, यहाँ पे ये स्विच लगता है ब्लैक कलर का या रेड कलर का स्विच लगता है और इसके अंदर से ये आप देख रहे हैं कि दो तार मतलब निकल रहे हैं। एक तार समझ लो ये है आपका और दूसरा तार जो होता है वो नीचे है। तो ये दोनों तार जो हैं वो स्विच में लगते हैं एक साइड, क्योंकि जो स्विच होता है वो चार पिन का होता है। तो आप इस ये इसको यहाँ से कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के बाद इसको क्या नाम है आपस में शॉर्ट करना है। जब शॉर्ट करने पे जो होगा, स्विच का जो कनेक्शन है वो ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि ये जो स्विच आता है बहुत ज़्यादा लोकल आता है और ये लोड नहीं ले पाता है। तो आपको इस दोनों को तारों को क्या नाम है काट लिया है हमने और काटने के बाद इसको हम छील लेंगे और छीलने के बाद इसको आपस में मिला लेंगे। इस प्रकार से ये जो चारों तार हैं, इन चारों तारों को काट के आपस में जॉइंट कर लेंगे और ये आपका हो गया डायरेक्ट। मतलब कि ये जो स्विच से है आपका ब्लैक वाला, उससे कोई कनेक्ट नहीं होगा, क्योंकि 99% जो है ये स्विच जो है वो फूक जाता है, मतलब कि डेड पोजीशन में आ जाता है। तो आपको ये स्विच को हटा देना है, क्योंकि अगर आपको ऑन ऑफ करना है तो आप जो इसके अंदर एमसीबी लगा हुआ है आप उससे बंद कर सकते हैं, क्योंकि ये जो स्विच होता है बहुत ज़्यादा कमज़ोर होता है। और उसके बाद आप देख रहे हैं कि हम इसको चेक करके बताएंगे कि ये कैसे चेक होगा और इसके बारे में हम बताएंगे इसमें तीन चीज़ ऐसा क्या है कि जो समर ख़राब होने पर आप इसे कर सकते हैं और इसका सॉल्यूशन कर सकते हैं। और आप देख रहे हैं कि ये जो हमारा तीन होता है आउटपुट होता है, ये जो रेड हो गया, येलो हो गया और अपना ये ब्लू हो गया। जो रेड और ब्लू ये मेन होता है और जो येलो होता है ये कंडेंसर का होता है। और ये जो आगे वाले जो पॉइंट है ये न्यूट्रल फेस होते हैं जहाँ से हम पावर सप्लाई देते हैं। और ये जो रेड, येलो और ब्लू ये हमारे समर के होते हैं colour code, running, starting, common. तो ये हमारी हो गई रनिंग और ये हमारी हो गई स्टार्टिंग हो गई पीली वाली, और हमारा जो ब्लू वाला हो गया वो हमारा कॉमन हो गया। तो ये पहला नंबर है एमसीबी। कभी भी अगर आपका नहीं चलता है तो आप इन दोनों तारों को काट के शॉर्ट कर सकते हैं, तो आपका समर चल जाएगा। पहला चीज़ तो ये होगा, क्योंकि ये जो समर चलता है तो ये गर्म होके ख़राब हो जाता है, तो आप इसे डायरेक्ट करके चेक कर सकते हैं कि ये आपका सप्लाई हो रहा है कि नहीं हो रहा है। और आप देख रहे हैं कि यहाँ पे दो एम्पियर मीटर लगे हुए, एक एम्पियर मीटर है और एक है voltage meter. Ampere meter ampere दिखाता है कि कितना लोड ले रहा है ये, और वोल्टेज मीटर दिखाता है कि कितनी लाइट इसके अंदर आ रहा है। तो ये जो एम्पियर मीटर, आप इन दो तार को शॉर्ट कर सकते हैं। शॉर्ट करने पे ये जो करंट ऑफ सप्लाई आपस में चला जाएगा और ये समर आपका चल जाएगा। इसको शॉर्ट नहीं करना है वोल्टेज मीटर को, सिर्फ एम्पियर मीटर को शॉर्ट करना है।
और ये पहला चीज़ मैंने ये बताया था, दूसरा वोल्टेज में, और ये तीसरा हमारा स्विच जो हमने इसे आप डायरेक्ट करके हमने टेपिंग कर दिया है। तो ये तीन फॉल्ट होते हैं जो बिल्कुल नॉर्मल होते हैं इसके अंदर। आप इन तीनों को चेक करेंगे तो आप आसानी से समर ठीक कर सकते हैं, लेकिन समर जो है वो नीचे से सही होना चाहिए। अगर आपका नीचे का नीचे से जो समर है वो सही है तो आप इस बॉक्स में जो मैंने आपको तीनों चीज़ बता दिया है, यहाँ से आप इसे शॉर्ट करके चेक कर सकते हैं कि आपका समर, समर ख़राब है या बॉक्स ख़राब है। तो आप इसको चेक कर लें। पहला चीज़ मैंने बता दिया आपको वोल्टेज मीटर, दूसरा ब्लैक कलर का स्विच, और जो है आपका तीसरा जो है एमसीबी। वोल्टेज मीटर में आपका जो है लाइट आना चाहिए। ये आप यहाँ से चेक करने की आप ये जो गोल्ड बटन दिखा होता, होता है इसके अंदर, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं कि इसमें लाइट आ रहा है कि नहीं आ रहा है।